नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं Google Doodle द्वारा डॉक्टर रणदिवे को सम्मानित किया जा रहा है। कौन थी डॉक्टर कमल रणदिवे, क्यों मनाया है गूगल ने आज उनका Doodle, तो चलिए हम जानें कमल रणदिवे की जीवनी। इससे पहले आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल वाले आइकन को क्लिक कर दीजिए इस तरह के अपडेट पाने के लिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Google आज Doodle बनाकर भारतीय सेल जीवविज्ञानी डॉक्टर कमल रणदिवे का 104वां जन्मदिन मना रहा है। रणदिवे को उनके अभूतपूर्व कैंसर अनुसंधान और विज्ञान और शिक्षा के माध्यम से एक अधिक न्यायसंगत समाज बनाने के लिए जाना जाता है। आज का Doodle भारत के गेस्ट आर्टिस्ट इब्राहिम रईनताकत द्वारा बनाया गया है। आज के Doodle के लिए अपनी प्रेरणा के बारे में बात करते हुए रईनताकत ने कहा, मेरी प्रेरणा का मुख्य स्रोत बीसवीं शताब्दी की लैब एथेटिक्स और कुष्ठ व कैंसर से संबंधित कोशिकाओं की सूक्ष्म दुनिया थी। उनके द्वारा बनाए गए Doodle में डॉक्टर रणदिवे एक माइक्रोस्कोप को देख रही है। कमल समर्थ, जिन्हें डॉक्टर कमल रणदिवे के नाम से जाना जाता है, का जन्म आज ही के दिन 1917 में पुणे, भारत में हुआ था, जिनके पिता ने मेडिकल एजुकेशन के लिए उन्हें प्रेरित किया। कमल के पिता दिनकर पुणे के फर्गसन कॉलेज में एक जीव विज्ञान के प्रोफेसर हुआ करते थे। उनका उद्देश्य था कि घर के सभी बच्चों को अच्छी से अच्छी शिक्षा मिले, खासकर बेटियों को। कमल अपने पिता की उम्मीदों पर एकदम खरी उतरी। उन्होंने जीवन की हर परीक्षा अच्छे अंकों से पास की। कमल हमेशा कुछ नया सीखती और उसमें अच्छा कर के दिखाती। वह भारतीय महिला वैज्ञानिक संघ की प्रमुख संस्थापक सदस्य भी थी। डॉक्टर कमल जयसिंह रणदिवे को पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था। भारतीय कैंसर अनुसंधान केंद्र में एक शोधकर्ता के रूप में काम करते हुए डॉक्टर कमल रणदिवे ने कोशिका विज्ञान, कोशिकाओं के अध्ययन में डॉक्टरेट की उपाधि प्राप्त की। बाल्टीमोर, मैरीलैंड, यूएसए में जॉन्स हॉपकिंस विश्वविद्यालय में फेलोशिप के बाद वह मुंबई लौट आई और फिर देश में पहली टिश्यू कल्चर लैब की स्थापना उन्नीस सौ उनचास में डॉक्टर कमल रणदिवे ने ही की थी। डॉक्टर कमल रणदिवे के पिता का उद्देश्य था कि घर के सभी बच्चों को अच्छी से अच्छी शिक्षा मिले, विशेषकर बेटियों को। ऐसे में कमल भी अपने पिता की उम्मीदों पर खरी उतरी और हर परीक्षा अच्छे अंकों से पास की। कमल हमेशा कुछ नया सीखती और उसमें अच्छा करके दिखाती। डॉक्टर कमल रणदिवे भारतीय महिला वैज्ञानिक संघ की प्रमुख संस्थापक सदस्य भी थी। डॉक्टर कमल जयसिंह रणदिवे को पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था।
कमल के पिता चाहते थे कि चिकित्सा के क्षेत्र में पढ़ाई करे और उनकी शादी एक डॉक्टर से ही हो, लेकिन और पुणे के फर्ग्यूसन कॉलेज में पढ़ाया करते थे। पिता ने कमल की पढ़ाई पर विशेष ध्यान दिया। कमल खुद पढ़ाई में बहुत ही कुशाग्र थी। उनकी आरंभिक शिक्षा पुणे में हुजूर पागा के गर्ल्स स्कूल में हुई थी। यह विज्ञान में महिलाओं के लिए छात्रवृत्ति और चाइल्ड केयर विकल्प प्रदान करता है। स्वास्थ्य, न्याय और शिक्षा के प्रति डॉक्टर रणदिवे का समर्पण उनके छात्रों के लिए प्रभावशाली है, जो आज वैज्ञानिकों के रूप में काम करते हैं। उन्नीस सौ उनचास में उन्होंने भारतीय कैंसर अनुसंधान केंद्र में एक शोधकर्ता के रूप में काम करते हुए कोशिका विज्ञान, कोशिकाओं के अध्ययन में डॉक्टरेट की उपाधि प्राप्त की। बाल्टीमोर, मैरीलैंड, यूएसए में जॉन्स हॉपकिंस विश्वविद्यालय में फेलोशिप के बाद वह मुंबई और आईसीआरसी लौट आई, जहां उन्होंने देश की पहली टिश्यू कल्चर लैब की स्थापना की। कमल रणदिवे ने शुरुआती दौर में कैंसर पर कई शोध किए। वास्तव में स्तन कैंसर की घटना और आनुवंशिकता के बीच संबंध का प्रस्ताव रखने वाली वह पहली शख्स थी। इस बात की पुष्टि बाद में कई शोधकर्ताओं ने भी की। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी? इस वीडियो में मैंने कमल रणदिवे के बारे में पूरी जानकारी दी। वीडियो देखने के लिए बहुत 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 धन्यवाद।